नमस्कार इस प्रकार से आप देख रहे हैं यहां पर जो फसा हुआ एक क्योटी जल प्रपात में इस जगह पे बड़ी खतरनाक इस्थित में एक बचला चोटा सा फसा हुआ था एक द्याफिम्यवी रेस्क्यू आप्रेशन का गाज इसमें से साथ उपर निकाले गए हैं गोवन्सों को धकेला जा रहा है बिसे तोर से गाएं होती हैं पस कुरूरता की हद को पार करते हुए यहीं पर आज तीसरे दिन 27-12-2018 को देख सकते हैं कि इस प्रकार से यह पारे चल रहा है 27-12-2018 को इन गववन्सों को गायों को बचलों को बैलों को और इसक्यू बग डेड़ दर्जन के आसपास इनको निकाला है भी नीचे और भी यह पो निकाला जाएगा 27-12-2018 इस आई नववर्स 2019 प्रारम होने वाला है और देखा जा सकता है कि रिव आमत विदेश में किस तरह से गोवन्स प्रताड़ना इं रंतर बढ़ी हुई हैं और सरकार सासन में अपना ही योगदान देते हुए है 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 आप सुनिये आप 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 आदम अच्छा उधर ठीक है आआल स्फियमेगो जोयाए है इसे यह मांत बडागा अपना में आप दो एक मीरी हैं वाल आ उइसको मॉल्सा आ एक हांत भिलागा तूमस अगाल घ्ली आ यहां लीये यह रफंसार आप स अद्लश कं ववज़ंग करी नैक बदूल रैपारें तो इसे ब्संवों क शागरन म और अभी एक उदर गाय भी है, इसको भी यहां से उपर ला करके निगाला जाएगा, कई दर्जनों लोग हैं, आपे दर्जनवर लोग, जो इस rescue operation में भाग ले रहे हैं, मारे साथी आनंद जिवेदी, बन में भाग के कुछ कर्मचारी, कुछ मान से भी, कुछ गाउं के कुछ ला रहे हैं, इसको भी उपर ले जाना है, इसको भी उपर ले जाना है, आचारोगर घाटियां है, बहुत गहरी घाटिया है, हजारोफिट गहरी घाटिया है, क्योटी के जल्प उखत कफी खतरनाक मना जाता है, अभी भी दिखिए किस तरह से rescue operation चलता हुआ, जो प्रियास यह किया जाएगा कि चल करके चल करके निकल जाए, वहां पे गाय भी है, जो पसी हुई है, उसको भी निकालने का प्रियास किया रहा है, लेकिन समस्से इस बात किए कि कहीं वह भी बैठना जाय रहा है, क्योंकि बैठने के बाद में, आप ऐसा करिए अब हो गया वह निकल जाएगा, निकल जाएगा, जो ठीक है, थोड़ा सा उपर खिच लिए, एक हुआपर इसको खिचा जा रहा है, नेखिए कैसे हजारों फिट गहरी गाटी है, अमानवीता की हदों को फार किया गया है, एक अमानवी जिस तरह से कहते हैं कि मान उप्ता भी स आपनी में रहती हैं लेकिन एहां पे लोगों ने पसु कुरूड़ता की हदों को पार कर दिया है उनको पसुओं को समुहिक तौर पे धकेल दिया गया जिनको रेस्क्यू करने का कारे किया जा जा रहे हैं जो इसे महत्तपून अभियान में मादद कर रहे हैं तो यहां के भी है ने उसको कान पकड़े रहेना क्योंकि भाग जाएगा उसको पकड़े रहे से इस थरह हैं हां उसको भी निकलवाने का प्रयास किया रहे हैं साहीम आगे इसमें मादद भी करेंगे तो अएशला सो बंद करें शिवान्द आज्वन्डिवेदी अरीवामत्विदस के क्यो